एक समय की बात है, बीच बसे एक शांत गाव में शांतिपूर्ण ग्रामीनों का एक समुदाय रहता था। उनमें माया नाम की एक गर्भवती महिला भी थी, जो अपनी दयालुता और विनम्रता के लिए जानी जाती थी। उसे नहीं पता था कि उसका जीवन एक बुद्धिमान रिशी। गौतम बुद्ध की शिक्षाओं से जुड़ने वाला था। जैसे जैसे माया की गर्भावस्था बढ़ती गई, गाव में कानाफूसी फैलने लगी। अफवाहों से पता चलता है कि गौतम बुद्ध स्वय माया से मिलने आये थे और उसका बच्चा असाधारण होना तै था। ये अफवाहें आरोप प्रत्यारोप में बदल गई। क्योंकि कुछ ग्रामीनों ने दावा करना शुरू कर दिया कि माया का बच्चा गौतम बुद्ध का था। यहाँ खबर गौतम बुद्ध के कानों तक पहुँची, जिनोंने आरोपों से बेफिक्र होकर गाव का दौरा करने और स्थिती का सामना करने का फैसला किया। वह शान्ती और ज्ञान की आभा बिखेडते हुए गाव की सडकों पर शान्ती से चला। गौतम बुद्ध माया के विनम्र निवास थान पर पहुँचे, जहां उसने श्रद्धा और भ्रम के साथ उनका स्वागत किया। वे मुझ पर आरोप क्यों लगाते हैं। भगवान बुद्ध माया ने पूछा, उसकी आखों में आसु आ गए। गौतम बुद्ध ने धीरे से मुस्कुराते हुए उत्तर दिया। चिंता मत करो, माया। सत्य समय आने पर स्वया प्रकट हो जाएगा। जैसे जैसे माया के बच्चा के जन का समय नजदीक आता गया, अभियोग और बढ़ गए। कुछ गाव वासी माया से बच्चे की वन्शच्ता का सबूत मांगते, जबकि अन्य उसकी और संद्यहात्मक नज़रे डालते। उनके फैसले के वजन को महसूस करते हुए, माया द्रिज रही, उसका विश्वास अटूट था। एक शांतिपूर सुभा, गौतम बुध गाव के चौराहे पर पहुँचे, जहां चल रहे नाटक को देखने के लिए भीड जमा हो गई थी। उन्होंने शालिंता और विनम्रता के साथ ग्रामीनों को संबोधित किया। उनके शब्दों में सच्चाई और करुणा का भाव था। रहस्योध घटन के एक क्षण में गौतम बुध ने सभी प्राणियों के अंतरसंबंद और निर्णय की मूर्खता के बारे में बात की। उन्होंने सपष्ट किया कि माया का बच्चा न तो उनका था, नहीं किसी और का। वह बच्चा उन्होंने घोष्णा की जीवन का उपहार था, जो दुनिया में खुशी और ज्ञान लाने के लिए निर्धारित था। जैसे सच्चाई का एहसास हुआ, गाव में एक शांती की भावना चायी। अभियोग धिमेधी में समझ में बदल गए और गाव वासियों ने माया को प्रेम और स्विकृती के साथ गले लगाया। गौतम बुध की शिक्षाओं ने उनके दिलों को छू लिया, जो करुणा और एकता के मार्ग की खोज में थे। और इस प्राकृतिक सौंदर्य की शांतिपूर्ण सुंदर्ता के बीच एक नया यूग आरंभ हुआ। माया ने एक स्वस्त बच्चा जन दिया, जो दिव्य हस्तक्षेप के प्रतीक के रूप में नहीं, बलकि जीवन की मूल्यवान भेंट के रूप में स्वागत किया गया। और गौतम बुध का ज्ञान जारिया।